दोस्तों आज हम जो महिलाओं को दिखाने जा रहे हैं वो आपको अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा तो यहां पर यह महिलाओं देखिए यहां पर पूरे गाओं की जो मानने हैं वो महिलाओं यहां पर काम कर रही हैं देखिए कि इनका जुरून और जज़वा देखिए कि किस तरह से यहां पर पूरा तालाब यहां पर जो बनाया जा रहा है वो महिलाओं के द्वारा बनाया जा रहा है और यहां पर एक दो सिर्फ यहां पर पुरुस आपको नजर आएंगे और बाकी जितनी भी हैं यहां पर महिलाएं यह तालाब बना रही है तालाब बन रहा है इन चारो तरफ यहां पर देखिए आमके लगे उए हैं और यहां पर बीच में यह तालाभ यहां पर है जिसकी पटाई हो रही है to यहां पर दो तीं कुरस यहां पर यहां यह इसको पाट रही है यहां यहां पर देखिए महिलाओं का जजवा देखिए महिलाओं का जुनून देखिए लोग कहते हैं कि महिलाओं कमजोर होती है लेकिन अच्छे अच्छे आदमी जो यहां की महिलाओं काम कर रही है वो नहीं कर पाएंगे यहां पर देखिए सब यहां पर देखिए कितनी महनत का काम ये पूरा का पूरा जो तालाव है ये महिलाओं के द्वारा बनाया जा रहा है पाटा जा रहा है तो महिलाएं कंधे से कंधा चला का काम करती हैं महिलाएं आज किसी से कम नहीं है यहां पर महिलाएं देखिए कितना काम कर रही है और देखिए फावड़ा भी चला रही है ये देखिए महिला का जुनून देखिए उनका कारी देखिए और देखिए बरावर से बरावर देखिए पुरुस भी चला रहे हैं और ये महिला भी जो है यहां पर देखिए किस तरह से यहां पर फावडा चलाया जा रहा है और उसको यहां पर भर करके और पूरा का पूरा हम यह तालाद देखिए यह महिलाओं के द्वारा यहां पर बनाया जा रहा है तो महिलाओं किसी से भी कम नहीं है देखिए यहां गाओं के जो प्रधान है या सरकार जो पैसा दे रही है उसका यह कमाल है यहां पर रोजी रोटी का सवाल होता है सब अपना परिवार देखती कि हैं इनके आदमें भी और महिला हैं देखिंगे आपने बच्चों के लिए और उनकी पδास पर चांघ से हैं और फिर घृ कि आपorg उसके बाद फिर यहां से जाएंगी और फिर खाना जो है बनाएंगी खाना बना करके तब बच्चे पेड़ भरते हैं तो देखिए महिलाएं कितना आगे हैं पुरुसों से पुरुस के आगे महिलाएं देवी होती है महिलाएं सरस्टी होती है, महिलाएं जन्नी होती है, महिलाएं अब तभी सरस्टी की रचाईता महिलाएं होती है तो यहाँ पर देखिए महिला का करतब भी देखिए जिस देश में महिला पुरुस के बरावर काम करती है उस देश का विकास होता है दोस्तों किसी काम के लिए सरम नहीं करनी चाहिए काम होना चाहिए उससे अपना घर की अर्थविवस्था अच्छी होती है और देश की अर्थविवस्था अच्छी होती है जिस देश की महिलाएं जागरूख होती है उस देश का विकास जरूर होता है तो आप यहां परावर फावड़ा चलाती है चला करके जो है आप काम कर रही है ना अच्छा अच्छा फिर उसके बाद फिर देखिए यहां पर सब जो है यहां पर देखिए मेहनत का काम कर रही है अगर अच्छा लगे मेरा इनका मैलाओं का काम देख करके आपको अच्छा लगे तो इनके लिए आप लाइक जरू करिएगा धन्यवाद